हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
दंतेवाड़ा में सरकार ने किसानों के लिए शुरू की पहल, जैविक खेती को सरकार दे रही बढ़ावा। सरगुजा में विधायक ने किया निरीक्षण, अधिकारियों का कार्य पूरा कराने के लिए निर्देश। सरगुजा में किया आरक्षण को लेकर भाजपा ने प्रदर्शन, आदिवासियों के आरक्षण को बत्तीस प्रतिशत करने की रखी मांग। डोंगरगांव का दौरा करेंगे सीएम बघेल, सीएम लोगों को दे होंगे रूबरू। भिलाई में महिला थाना में हो रहा फर्जीवाड़ा, पुलिसकर्मी ने की दस्तावेजों में हेराफेरी। नमस्कार, मेरा नाम है ईशा भार्गव और आप देख रहे हैं प्राइम छत्तीसगढ़। तो शुरुआत करते हैं छत्तीसगढ़ की बड़ी खबरों से। सीएम भूपेश बघेल डोंगरगांव का दौरा करेंगे, जहां वे सबसे पहले लाल बहादुर नगर जाएंगे। उसके बाद सीएम अर्जुनी में लोगों से रूबरू होंगे और सरकार के कार्यों की समीक्षा करेंगे। तो वहीं पुलिस अधीक्षक ने मुख्यमंत्री के कार्यक्रम की जानकारी मीडिया कर्मियों को दी।
माननीय मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ का प्रस्तावित कार्यक्रम है भेंट मुलाकात का, उसमें डोंगरगांव में रात्रि विश्राम का कार्यक्रम है और उसमें समाज प्रमुखों से मिलेंगे, प्लस जिले के प्रमुख अधिकारियों की मीटिंग है। इसके अलावा प्रेस ब्रीफिंग करेंगे और जो भी निर्माण कार्य है उसका शिलान्यास भी कैंप कार्यालय से करेंगे। तो निश्चित ही इसके लिए हम लोगों ने सुरक्षा के जो व्यापक इंतजाम है हम लोग सुनिश्चित कर रहे हैं। आ, सबसे पहले उनका कैंप हाउस जो कि पुराना रेस्ट हाउस है वहाँ पे रुकेंगे, वहाँ के हम लोगों ने अभी जायजा लिया है पूरा, वहाँ पे व्यापक तैयारी चल रही है। इसके अलावा चूँकि साथ में वरिष्ठ अधिकारी भी आएंगे, मुख्यालय से प्रभारी मंत्री भी आएंगे और ढेर सारे जनप्रतिनिधि भी रहेंगे, उनके लिए अलग अलग हेलीपैड बनाया जा रहा है। तो उसमें जो आपने जो सुरक्षा मानकों के आधार पर दो हेलीपैड डिसाइड किया है, वहाँ पे हेलीपैड का निर्माण चल रहा है और जल्द ही बारह तारीख के पहले हम लोगों का सारा चीज़ हो जाएगा फाइनल, और एक फाइनल रिहर्सल भी हो जाएगा। भेंट मुलाकात का कार्यक्रम अर्जुनी में है। अर्जुनी में एक किसान के यहाँ उनका लंच भी है, वहाँ की भी हम लोग व्यापक तैयारी कर रहे हैं ताकि वहाँ पर भी किसी प्रकार की कोई सुरक्षा में चूक ना हो।
सरगुजा संभाग के एकमात्र मेडिकल कॉलेज अस्पताल अंबिकापुर में चार जगहों पर ऑक्सीजन प्लांट संचालित हैं, जिसमें तीन खराब पड़े हैं। आपको बता दें कि मेडिकल कॉलेज में ऑक्सीजन बाहर से मंगानी पड़ रही है। वहीं मरीजों को ऑक्सीजन की कमी से परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है।
अस्पताल जनरेटर प्लांट हमारे पास चार लगे हुए हैं। और पहले तो ये बता दूं कि ऑक्सीजन की कमी कहीं नहीं हो रही है। चार में से एक जनरेटर प्लांट की मेंटेनेंस में कुछ पार्ट्स की कमी है, वो एक हफ्ते में हम पूरा कर लेंगे। बाकी दो जनरेटर प्लांट हमारा वर्किंग में है, एक जनरेटर प्लांट कंटिन्यूअस वर्किंग में है और एक जनरेटर प्लांट को हम आवश्यकता पड़ने पर चालू करते हैं, क्योंकि वहाँ पर अभी आवश्यकता नहीं है, इसलिए उसको हमने बंद रखा हुआ है। एक जनरेटर प्लांट के मेंटेनेंस, आपको बता दूं कि जनरेटर प्लांट का एक लिमिट टाइम होता है, उतने जनरेटर प्लांट ख़राब नहीं है। जनरेटर प्लांट तो एक लिमिट टाइम के बाद उनसे उस घंटे इतने घंटे चलने के बाद उसके प्योरिटी में थोड़ी सी कमी आ जाती है, तो हम वो उसमें, क्योंकि ऑक्सीजन एक जीवन रक्षक, उसमें हम प्योरिटी में कहीं कमी नहीं करते, इसलिए उसको हमने बंद रखे, कंपनी से संपर्क करके उसको शीघ्र ठीक करा ली जाए।
भिलाई के महिला थाना में दस्तावेजों में पुलिसकर्मियों ने हेराफेरी की है, जिसके बाद कानूनी कार्रवाई की मांग को लेकर भाजयुमो के कार्यकर्ताओं ने पुलिस महानिरीक्षक के कार्यकर्ता को घेराव किया। साथ ही बताया कि महिला थाना प्रभारी लंबे समय से एक ही थाना में जमे रहकर अपने पद का गलत उपयोग कर रही है। दंतेवाड़ा में जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने एक पहल शुरू की है। अभी तक सरकार किसानों को जैविक खेती करने के लिए प्रमाण पत्र देती थी, जिसको लेकर किसान अपने खेत में जैविक खेती कर सकते थे और अब जैविक खेती की फसल अपने आधार पर बेच भी सकते थे। आपको बता दें कि सरकार की इस पहल से किसानों के चेहरे पर मुस्कान आई है।
इसी कारण तो इन लोगों को हम लोग बंगलोर पे कर्नाटका भेज रहे हैं। तो दंतेवाड़ा इतना एकड़ जमीन होने का इन लोग लगातार तीन चार साल से खात नहीं लगा रहे सरकारी, तो उसका रिकॉर्ड टूटेगा, इसका रिकॉर्ड भी दर्ज होगा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को। भूपेश बघेल हर वर्ग को जमीन भूमिहीन किसान को भी पैसा देने वाला, और जैविक खेती को भी आगे बढ़ाने का काम, या देवगुड़ी बनाने का काम, या अंग्रेजी स्कूल खोलने का काम। इसलिए तो पूरा देश में, हिंदुस्तान में नंबर वन मुख्यमंत्री है, और दंतेवाड़ा भी नंबर वन बनेगा।
महासमुंद में युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और छत्तीसगढ़ प्रभारी ने भारत जोड़ो यात्रा को आगे बढ़ाने के लिए मशाल रैली निकाली। तो वहीं युवा कांग्रेस की ये मशाल रैली अंबेडकर चौक से शुरू होकर गांधी चौक पर खत्म हुई। बता दें कि युवा कांग्रेस की ये पद यात्रा और मशाल रैली प्रदेश के नब्बे विधानसभाओं में निकाली जाएगी।
सरगुजा में आदिवासियों के आरक्षण के लिए बत्तीस प्रतिशत से बीस प्रतिशत करने को लेकर भाजपा अनुसूचित जाति मोर्चा ने प्रदेश प्रदर्शन किया। बता दें कि आरक्षण को लेकर छत्तीसगढ़ के आदिवासियों में असंतोष की स्थिति उत्पन्न हो गई है और वे दोबारा बत्तीस प्रतिशत आरक्षण को बहाल करने के लिए आंदोलन करने में उतर आई है। वहीं इस प्रदर्शन में सरगुजा जिले के दिग्गज और बड़े नेता उपस्थित थे।
अनुसूचित जनजातियों का जो आरक्षण सरकार ने बत्तीस परसेंट लागू किया था और ये संविधान में भी व्यवस्था है कि आदिवासियों का आरक्षण बत्तीस परसेंट होना है, लेकिन ये भूपेश सरकार के कार्यकाल में हम लोग का जो आरक्षण रहा वो घट के बीस परसेंट हो गया है, बारह परसेंट का नुकसान हुआ है। उसका हम लोग मांग पुरजोर मांग कर रहे हैं। बस्तर संभाग, सरगुजा संभाग, बिलासपुर संभाग, सभी जगह आज ये <clears throat> चक्का जाम का दूसरी बार हम लोग सांकेतिक रूप से ये कार्य काम किए हैं और आज मंत्री जी का निवास का घेरावा भी कर रहे हैं। उनको उनसे निवेदन करने आए हैं हम।
हम लोग अपने हक की लड़ाई के लिए चक्का जाम किए थे, जो कि भूपेश सरकार जो बत्तीस तैंतीस परसेंट जो आरक्षण आदिवासी के लिए था तो उसमें घटा के बीस परसेंट कर दिया है। अपने हक की लड़ाई के लिए हम वरिष्ठ कार्यकर्ता अपने जो आदिवासी जो नेता हैं उनके साथ हम लोग मिल के चक्का जाम किए और अपना मांग को रखे हैं। अग, अगर वो अपना मांग को नहीं देते हैं तो आगे फिर कुछ हम लोग को करने का विचार है। अपने हक के लिए लड़ाई आगे लड़ाई जारी रहेगा।
अंबिकापुर में गांव भुकरा में बन रही यूनिवर्सिटी के कैंपस का निरीक्षण करने विधायक डॉक्टर प्रीतम राम अधिकारियों के साथ पहुंचे। आपको बता दें कि यूनिवर्सिटी के भवनों में कार्य कई साल पहले ही शुरू हो चुका था, जिसके निर्माण का कार्य कोविड की वजह से रुका पड़ा था। विधायक ने रुके हुए कार्य का निर्माण जल्द से जल्द पूरा कराने के लिए अधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं।
यूनिवर्सिटी कैंपस का आज निरीक्षण मैंने किया और पी डब्ल्यू डी के अधिकारी और यूनिवर्सिटी के कुल सचिव जी यहाँ पर उपस्थित हैं।
हम लोग सभी जगह का भवनों का निरीक्षण किए। इस पे ये देखे कि अपने पास जो राशि आवंटित किया गया है उसमें अभी कम से कम पचास करोड़ रुपया तत्काल ज़रूरत पड़ेगा ताकि सभी भवनों का कार्य तीव्र गति से कर सकें। ये भवन का कार्य दो हज़ार अठारह से प्रारंभ किया गया है और कार्य दो वर्ष कोविड की वजह से कार्य रुका पड़ा था, लेकिन इसके बाद से सभी लोग मेहनत कर रहे हैं और इनको आज सभी लोगों को निर्देशित किया गया है कि ये कार्य जो है तीव्र गति से सब करें और इसको समय सीमा में पूर्ण करें।
प्राइम छत्तीसगढ़ में बस इतना ही। देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।